Hello बच्चो, Welcome to AuthenticWireFactory बच्चे ये इंटरोड़क्टरी वीडियो है इस चनल के बारे में इस चनल में आपको biology के बारे में कुछ biology के core concept बताए जाएंगे तो आज हम biology के बारे में थोड़ा सा जानते हैं तो ये जो biology शब्द है, ये जो biology वर्ड है यह actual में इसका मतलब क्या है यह word आया कहां से तो basically यह जो biology word है यह Greek के दो word से आया है एक word है उसे हम bios कहते हैं तो bios का meaning था bios में से bio आया और इसका meaning था life मतलब जिन्दगी और logos इससे logi आया logi का मतलब होता है to study ठीक है तो इसी लिए अगर हम इसको मिला के बोलें तो what is biology तो biology simply है study of life is called biology और सबसे पहले इस biology को इस biology वाली science को इस life की science को पढ़ने के लिए सबसे पहले एक scientist आये उनका नाम था Aristotle इसी लिए Aristotle को father of biology भी कहा जाता है और जैसे अब हम living की बात करें तो living तो इस धर्ती पे बहुत सारे प्राणी living है तो इनको पहले categorize करना पड़ेगा पढ़ने के लिए तो जब हम living को categorize करेंगे तो हम मोटे मोटे तोर पे देखें तो हमें दो तरह के जानवर दिखते हैं एक तो जानवर आ गए एक पेड़ पोदे आ गए और उस biology की ब्राणच को botany कहा जाता है और एक ब्राणच है बायो की जिसमें हम animals की study करते हैं उस ब्राणच को zology कहा जाता है और Aristotle जो है वो father of biology कहलाते हैं अब Aristotle zology भी पढ़ते और botany भी पढ़ते ऐसा तो possible नहीं था कि plants और animals की दोनों की study अकेले करते तो इसलिए Aristotle के ही एक student थे जिनका नाम था Theophrastis तो Theophrastis ने botany plants के बारे में पढ़ने की शुरुबात कर ली इसलिए उनको एक title मिला जिसे हम father of botany कहते हैं तो father of botany Theophrastis है और father of zology Aristotle है तो अब जब next वीडियो आएगा इसमें biology के बारे में और आगे आगे आपको बताया जाएगा